गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Fraunhofer diffraction due to double slit. तो आज हम डबल स्लिट के बारे में पढ़ेंगे। डबल स्लिट में क्या है कि सिंगल स्लिट की तरह हम सोर्स रखेंगे, सोर्स के बाद एक लेंस रखेंगे जिससे कि हमें एक प्लेन वेव फ्रंट मिल जाएगा। प्लेन वेव फ्रंट को हम दो स्लिट से पास करेंगे, एक हमारी स्लिट है एस वन, एक हमारी स्लिट है एस टू। ठीक है, तो इसकी जो स्लिट की विड्थ है यहाँ पर एस वन की स्लिट विड्थ है वो ई है बेसिकली। यहाँ पर क्या है ई, और ये कितनी है, ये भी ई है। तो इन दोनों के बीच का अगर डिस्टेंस देखा जाए तो वो ई प्लस डी होता है। मैं यहाँ पर अलग से बता देता हूँ कि मान लीजिए ये है इस तरीके से, तो ये ई है, ओके, और यहाँ पर ये भी ई है, और हम बीच से लेते हैं यहाँ से, है ना, मिडिल से। तो मिडिल को अगर देखा जाए यहाँ से यहाँ तक ये हो जाएगा ई बाई टू, ऐसे यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक मिडिल का जो हो जाएगा वो हो जाएगा ई बाई टू। ये दोनों डिस्टेंस जो है E by two, E by two, तो ये दोनों मिला के ई बन जाएंगी। और ये वाला जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक इसके बीच का है ना, तो ये हो जाएगा डी, डी, ओके। तो ये total middle point from the source slit S one and the middle point of the source slit S two will be E plus D. तो ये क्लियर है। अब मान लीजिए किसी थीटा एंगल पर डिफ्रैक्ट होती है आफ्टर द स्लिट, तो होगा क्या, ये थीटा एंगल को हमें जो है फाइंड आउट करना है। जो भी हो, हमने एक जनरल एंगल थीटा मान लिया, ओके। तो हमारे बीच सबसे पहले क्या रहता है, हम पाथ डिफरेंस को फाइंड आउट करते हैं कि जो सोर्स एस वन से जो लाइट रे चली है और जो सोर्स एस टू से जो लाइट रे चली है और कहीं पर जाके पॉइंट पी पर मिल रही है। एक मिलेगी सेंटर पे, जिसे हमने सेंटर पे दिखाया है, दूसरा हमने any other point we are taking, let us suppose that is P, okay. तो इन दोनों के बीच का हमें जो पाथ डिफरेंस चाहिए, तो हमने पाथ डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए मैंने ग्रीन कलर से दिखाया, हमने एक नॉर्मल ड्रॉ कर लिया जो नॉर्मल है एम। तो अगर ये थीटा एंगल से डिफ्रैक्ट हुआ है, यहाँ पर ये जो थीटा एंगल है, है ना, इस थीटा एंगल से डिफ्रैक्ट हुआ है, तो अगर ये थीटा है तो ऑब्वियसली ये वाला एंगल जो है वो 90 माइनस थीटा होगा, और ऊपर वाले ट्रायंगल में ये वाला कितना हो जाएगा थीटा, क्योंकि ये 90 डिग्री है। तो हमारा थीटा जो है डिफाइन हो गया। अब हमें पाथ डिफरेंस फाइंड आउट करना है, तो हम साइन थीटा फाइंड आउट करेंगे। ई प्लस डी हमें पता है, तो अगर ये हम ट्रायंगल की बात करें, है ना, ट्रायंगल, तो ट्रायंगल कौन सा, triangle S one S two M, S one S two M. तो sine theta will be what, perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर होगा एस टू एम और बेस क्या होगा हमारा S one S two, S one S two. तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर इसे हम सिंपली लिख सकते हैं sine theta equals to S two M over E plus D, जिसे हम सिंपली लिख देंगे S two M equals to S two M equals to E plus D sine theta. तो ये बेसिकली क्या है, ये पाथ डिफरेंस मिल गया एस टू एम, ये वाला पाथ डिफरेंस मिल गया। अब पाथ डिफरेंस को फाइंड आउट करने के बाद हम क्या करते हैं, फेज डिफरेंस को फाइंड आउट करते हैं। तो चलिए मैं इस बोर्ड को रफ कर देता हूँ।
चलिए ठीक है, हमने जो है रब कर दिया फिगर को। तो हमने जो पाथ डिफरेंस फाइंड आउट किया है वो क्या है, E plus D sine theta हमें मिल गया। तो अब हम चलते हैं फेज डिफरेंस को फाइंड आउट करने के लिए। तो फेज डिफरेंस हमारा क्या होता है, इसका फॉर्मूला हम यहाँ पर कई बार पढ़ चुके हैं। तो phase difference equals to basically two pi by lambda into path difference, ये होता है पाथ डिफरेंस। तो पाथ डिफरेंस हमारा एस टू एम है, ये अभी हम देखते हैं। तो two pi by lambda into E plus D sine theta, okay. तो ये हमें फेज डिफरेंस मिल गया। अब फेज डिफरेंस मिलने के बाद हम क्या करेंगे, इसे जो फेज डिफरेंस है वो हमने कितना मान लिया है, two beta, let's say two beta, इसे हमने टू बीटा कह दिया है सिंप्लीफाई करने के लिए। हम बीटा भी ले सकते थे, जो भी चाहें आप जिसे मान के ले सकते हैं। अब टू बीटा में हमें एक फ़ायदा मिलेगा, इसलिए हमने इसे टू बीटा लिया है, ओके। तो हमने यहाँ पर देखा कि दो स्लिट है हमारे लिए, तो एक स्लिट की वजह से अलग हमें डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलेगा, दूसरी वजह से अलग मिलेगा, और दोनों का रिजल्टेंट जो होगा वो हमने पी पॉइंट पर देखा था। तो <clears throat> यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इन दोनों की वजह से फाइंड आउट करते हैं। तो उसे हम फेजर डायग्राम से फाइंड आउट करते हैं। तो फेजर डायग्राम मैं इधर बना लेता हूँ, और मान लीजिए ये मेरा एक की वजह से आर और ये हमारा दूसरा है आर, है ना। दोनों स्लिट जो है हमने एक जैसे रखी हैं, तो इसका मतलब जो पहली वाली स्लिट की वजह से आर होगा वही दूसरी वाली स्लिट की वजह से होगा, बस एंगल अलग अलग होगा, इसलिए हमने दो अलग अलग लिए हैं और फेजर डायग्राम के थ्रू जोड़ते हैं। आप वेक्टर एडिशन भी देख सकते हैं, वेक्टर एडिशन भी एक तरीके से कह सकते हैं, उस तरीके से जोड़ सकते हैं। तो ये दो अलग अलग एम्पलीट्यूड है आर, और इनका जो रिजल्टेंट है उसे हमने मान लिया ये, जो कि है आर डैश। तो हमें ये फाइंड आउट करना है बेसिकली। ये एक वेक्टर ये हो गया, एक वेक्टर ये हो गया, और इन दोनों के बीच का एंगल ये फाई, जैसा कि आप मानते हैं कोई भी एंगल, वो बेसिकली क्या है यहाँ पर two beta equals to two beta. अब हम देखते हैं इन दोनों का रिजल्टेंट जो आर डैश है वो कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो आर डैश इक्वल्स टू पहले वेक्टर का स्क्वायर प्लस दूसरे का square plus twice R R into cos phi. तो फाई हमारा यहाँ पर क्या है बेसिकली टू बीटा। आगे की कैलकुलेशन सिंपल है, ये हो जाएगा टू आर स्क्वायर प्लस ये two R square cos two beta. क्या कुछ कॉमन आ रहा है? हाँ कॉमन आ रहा है, टू आर स्क्वायर दोनों में कॉमन है, मैंने कॉमन ले लिया, one plus cos two beta. क्या हमारे पास कोई ऐसा फॉर्मूला है जिससे कि वन ख़त्म हो जाए? हाँ हमारे पास ऐसा भी एक फार्मूला है। तो ये जो है टू आर स्क्वायर, यहाँ आप लोग फार्मूले मैथमेटिकल जो है याद करते रहिएगा, वन प्लस यहाँ पर आएगा two cos square beta minus one. अब इस वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा, ये सिंप्लीफाई बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा four R square cos square beta. और ये जो रिजल्टेंट है ये किसकी वजह से था, सिंगल स्लिट की वजह से। तो सिंगल स्लिट वाला हमने फाइंड आउट किया था, तो इसकी वैल्यू यहाँ पर अगेन पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा A sine alpha over alpha, इसका पूरे का स्क्वायर लगा देंगे कॉस स्क्वायर बीटा। अब देखने में ज़रा ये सुंदर सा नहीं लग रहा है तो मैं इसे रीअरेंज करूँगा, तो आर डैश स्क्वायर मैं यहाँ पर लिखता हूँ आर डैश स्क्वायर, है ना। तो ये सब आर डैश स्क्वायर ही चल रहा है, ये भी आर डैश स्क्वायर होगा बेसिकली, है ना। तो ये हो गया फोर ए स्क्वायर और ये आ जाएगा sine square alpha over alpha square cos square beta. तो ये बेसिकली एम्पलीट्यूड का स्क्वायर है, है ना। तो इसे मैं इंटेंसिटी भी लिख सकता हूँ, तो इसे मैं इंटेंसिटी लिख देता हूँ। तो यहाँ पर भी आप इसे मैं यहीं पर ही एरो बनाता हूँ, ये बेसिकली क्या है, ये इंटेंसिटी है। ओके, तो इंटेंसिटी इक्वल्स टू हमें ये मिल गया। अब यहाँ पर ये वाली जो टर्म है ये तो कॉन्स्ट फोर एक कांस्टेंट है, ए एम्पलीट्यूड है, और ये वाली जो टर्म है ये बेसिकली किसको रिप्रेजेंट कर रही है, डिफ्रैक्शन को। ये रिप्रेजेंट कर रही है डिफ्रैक्शन को, और ये वाली टर्म रिप्रेजेंट कर रही है इंटरफेरेंस को। ये किसे रिप्रेजेंट कर रही है, इंटरफेरेंस। अब क्योंकि सिंगल स्लिट था तो केवल डिफ्रैक्शन मिल रहा था, तो हमें केवल ये वाली टर्म मिल रही थी, इस पर हम डिस्कशन कर चुके हैं, तो इस पर हमें दोबारा से डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, इसके बारे में बस एक एक पॉइंट को बताएंगे, है ना। और इस पे इस पे भी हम बहुत लंबा डिस्कशन नहीं करेंगे, ये इंटरफेरेंस का टॉपिक है, उस पर भी हम डिस्कशन कर चुके हैं। तो बस हम जनरल डिस्कशन बताएंगे कि दो स्लिट अगर हैं तो किस तरीके से हमारा जो रिजल्टेंट बनता है इंटेंसिटी का। ओके, तो ये हमारा रिजल्टेंट बन गया। इसे मैं दोबारा से यहाँ पर लिख देता हूँ वेयर, अच्छा यहाँ पर आप एक चीज़ और दिखाएंगे, where alpha equals to what and beta equals to what. मैं अभी स्पेस कर देता हूँ। ओके, हमने जो है ऊपर इक्वेशंस को लिख लिया है। तो इंटेंसिटी ये हमें मिलेगी, ये डिफ्रैक्शन के लिए हो गया, ये इंटरफेरेंस के लिए हो गया। यहाँ पर आप ये बताएंगे कि where alpha equals to what, तो अल्फा हमारा जो एंगल है वो बेसिकली है pi by lambda E sine theta. ये हमने सिंगल स्लिट के केस में माना था, वही लेके चलेंगे, ठीक है। ऐसे ही हम बीटा के लिए बताएंगे कि बीटा क्या है। बेसिकली बीटा इज, बीटा हमने यहाँ पर टू बीटा माना था, उधर टू पाई था। आप इक्वेशन जाके देखेंगे तो two beta equals to two pi by lambda into E plus D sine theta माना है, है ना। तो यहाँ पर अगर हम बीटा इक्वल्स टू लेंगे तो वो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा pi by lambda E plus D sine theta, है ना। कुछ भी नहीं है, एक जैसे ये और ये एक जैसे, ये सिंगल स्लिट की वजह से तो सिंपल ई है, ये डबल स्लिट की वजह से तो ई प्लस डी है। तो आपने अल्फा बता दिया और बीटा बना दिया, है ना। तो अब हमारे सामने क्या है कि इस टर्म को डिफाइन करेंगे, फिर इसको डिफाइन करेंगे। इसको डिफाइन करने के लिए आप क्या कीजिए, सिंपली कुछ नहीं करना है, आप एक छोटा सा डिफ्रैक्शन का ग्राफ बना लीजिए। वो आप लोगों को पता है डिफ्रैक्शन का ग्राफ कुछ इस तरीके का आता है, है ना, ऐसे इधर आता है। तो सबसे पहले ओरिजिन पे आइए, ये सेंटर पॉइंट है ना, तो सेंटर पॉइंट पे क्या रहता है, Principal Maxima, इस वाले पॉइंट के बाद। तो सेंट्रल मैक्सिमा आप यहाँ पर लिखेंगे, ये जो टर्म है डिफ्रैक्शन डिफ्रैक्शन को शो कर रही है, और इसमें थीटा इक्वल्स टू जीरो पर, थीटा इक्वल्स टू जीरो पर क्या मिलेगा हमें, Principal Maxima, ये मिलेगा principal maxima. Okay, principal maxima के बाद आगे चलिए, ये क्या है, ये मिनिमा है, है ना। तो मिनिमाज कहाँ पर मिलते हैं, मिनिमाज मिलते हैं E sine theta equals to m lambda, E sine theta, E sine theta equals to m lambda plus minus, ये हमें मिनिमाज मिल गए यहाँ के, यहाँ के। इस तरीके से जैसे जैसे एम की वैल्यू चेंज होती जाएगी वैसे वैसे हमें मिनिमाज मिलते जाएंगे। तो ये क्या है, सेकेंडरी वो मिनिमाज, मिनिमाज, ओके, ये मिनिमाज मिल गए। अब तीसरे पॉइंट पे क्या है, सेकेंडरी मैक्सिमा, है ना। तो सेकेंडरी मैक्सिमाज हमें बताने होंगे। तो सेकेंडरी मैक्सिमा के लिए क्या रहता है वो भी आप फाइंड आउट कर चुके हैं कि अल्फा क्या क्या होना चाहिए, three pi by two plus minus, ये हमने टेन अल्फा के ग्राफ से हमने शो किया था फर्स्ट सिंगल स्लिट के लिए। फिर five pi by two plus minus seven pi by two, इस तरीके से जो है आपको वहाँ वहाँ पर सेकेंडरी मैक्सिमास मिलते जाएंगे। तो आपने एक क्या बताया, Principal Maxima जो कि ये रहा यहाँ पर, ये फिर मिनिमा मिलेगा वो इससे, और जो सेकेंडरी मैक्सिमा है वो इससे। तीन कंडीशन आपको डिफाइन करनी है इस वाली टर्म से, डिफ्रैक्शन वाली टर्म से। डिफ्रैक्शन वाली टर्म से आपने ये तीन कंडीशंस जो हैं वो बता दी, ये तीनों कंडीशन आपने बता दी। इसको कंप्लीट करने के बाद अब हम किस पे डिस्कशन करेंगे, कॉस स्क्वायर बीटा वाली टर्म पे, जो कि हमारी क्या है, इंटरफेरेंस की टर्म है। मैं इसे साफ कर देता हूँ। चलिए अब हमारी बारी है इस वाली इंटरफेरेंस टर्म को, है ना, ये इंटरफेरेंस वाली टर्म को डिफाइन करना। तो इंटरफेरेंस वाली टर्म मैक्सिमा हमें कब मिलेगा, जब इसकी वैल्यू मैक्सिमा होगी। मिनिमा अब कब कब मिलेगा, जबकि इसकी वैल्यू मिनिमा होगी। तो पहले मैक्सिमा की बात कर लेते हैं। तो कॉस स्क्वायर, कॉस में सबसे ज़्यादा वैल्यू कितनी हो सकती है, वन। तो अगर कॉस स्क्वायर बीटा वन है तो cos beta equals to plus minus one, तो बीटा होगा हमारा एन पाई, है ना। पाई का इंटीग्रल मल्टीपल जो है वो हमें वन देगा, ये तुम मैथमेटिकली तुमने पढ़ा हुआ है। तो beta equals to n pi होगा। बीटा की वैल्यू हम उठाएंगे, बीटा की वैल्यू हमने क्या मानी थी, pi by lambda E plus D sine theta equals to n pi. Okay, तो ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, बेसिकली प्लस माइनस साथ में चलता रहेगा क्योंकि वो दोनों तरफ रहता है, और मैथमेटिकली भी ये प्लस माइनस है, है ना। तो E plus D sine theta equals to plus minus n lambda. तो यहाँ यहाँ पर ये कंडीशन जहाँ जहाँ सेटिस्फाई होगी वहाँ पर हमें क्या मिलेगा, मैक्सिमा। तो ये इंटरफेरेंस के थ्रू मैक्सिमा मिलेगा, इंटरफेरेंस।
ठीक है, ऐसे ही आप दूसरी तरफ आ जाइए, मिनिमा कब मिलेगा, तो मिनिमा हमें मिलेगा जबकि इसकी वैल्यू मिनिमम होगी, वो होगी ज़ीरो। तो cos square beta equals to zero, तो कॉस बीटा इक्वल्स टू भी ज़ीरो होगा। तो बीटा की वैल्यू ज़ीरो कहाँ कहाँ मिलेगी, जबकि two n plus one pi by two, ये कंडीशन कॉस में ज़ीरो के लिए है, है ना। तो <clears throat> या तो ये याद कर लीजिएगा, मैथमेटिकली समझना चाहें तो मैथमेटिकली समझ लीजिएगा, मैथ में सब आप लोगों ने पढ़ा होगा ये, है ना। Odd multiple of the pi by two will provide the zero. तो beta equals to this one, beta की वैल्यू फिर से आप यहाँ से रखेंगे जो आपने मानी है, तो वो है pi by lambda E plus D sine theta equals to two n plus one pi by two. Pi से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो ये हमें मिलेगा E plus D sine theta equals to two n plus one lambda by two. तो जहाँ जहाँ ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी वहाँ पर हमें क्या मिलेगा, मिनिमा मिलेगा। आप यहाँ पर लिख सकते हैं ये मिनिमा की कंडीशन है और ये हमारी मैक्सिमा की कंडीशन है। ठीक है, ये इंटरफेरेंस के लिए। तो अब हम इनके ग्राफ को प्लॉट प्लॉट करते हैं कि ग्राफ किस तरीके से रिप्रेजेंट होगा हमारा, क्योंकि इसमें क्या है, डिफ्रैक्शन भी है और इंटरफेरेंस भी है। तो दोनों चीज़ों को हम कैसे प्लॉट करते हैं, मैं पहले एक स्पेस क्रिएट कर लेता हूँ इसके लिए। ओके, चलिए अब ग्राफ को बनाना सीख लीजिए। ग्राफ को कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे, दो ग्राफ हैं, दोनों को एक साथ बनाना है, उसका रिजल्टेंट भी यहीं पर दिखाना है। तो तीनों ग्राफ आ जाएं। पहले चीज़ तो आप इतना मेजरमेंट ले लीजिएगा, एक यहाँ से आ जाएगा तो एक यहाँ पर ले लेते हैं, है ना। और जो सेंटर है उसे आप लॉन्ग, यस ठीक है, ये तीनों में ही रहेगा। और एक ग्राफ हम अपना यहाँ पर प्लॉट कर देंगे और एक ग्राफ हमारा यहाँ पर आ जाएगा। ओके <clears throat> सही है। तो सबसे पहले तो हम डिफ्रैक्शन वाले ग्राफ को प्लॉट करेंगे। तो डिफ्रैक्शन वाला जो ग्राफ है वो इस तरीके से आएगा, ये है ना, ये आप कई बार बना चुके हैं और इससे पहले वाला भी देख चुके हैं। ओके, ये हमारा डिफ्रैक्शन का टर्म। तो ये कौन सा टर्म डिफाइन कर रहा है, ये डिफाइन कर रहा है A square sine square alpha over alpha square. ये इंटेंसिटी है किसके केस में, डिफ्रैक्शन के केस में। तो ये डार्क लाइन से जो दिखाया। ओके, अब दूसरे वाले पे आते हैं। ये हमारा इंटरफेरेंस है। सेंटर पे इसमें भी हमें क्या मिल रहा था, मैक्सिमम मिल रहा था, और इस तरीके से इंटरफेरेंस की हमें फ्रिंजेस मिलती हैं, तो वो हमने यहाँ पर प्लॉट कर ली। ओके, तो ये हमारा इंटरफेरेंस का। तो इंटरफेरेंस का क्या हमने देखा था, कॉस स्क्वायर बीटा, है ना, ये हमारी इंटरफेरेंस की टर्म हो गई। जो इनका रिजल्टेंट होगा वो हम कैसे डिफाइन करेंगे, तो रिजल्टेंट के लिए आपको एक ट्रिक यूज़ करनी है, वो ट्रिक इस्तेमाल करेंगे तो आपको ग्राफ को प्लॉट करना इजी होगा, नहीं तो आपको डिफिकल्टी आएगी। तो सबसे पहले मेरी एडवाइस ये है कि आप एक डॉटेड लाइन से जो है उसको ड्रॉ कर लीजिए इस तरीके से, और डिफ्रैक्शन वाले पैटर्न को ही फॉलो कीजिए, ये डॉटेड लाइन से इस तरीके से आप प्लॉट कर लीजिए। ऐसे ही आपको दूसरी तरफ प्लॉट कर लेना है और ये पेंसिल से ड्रॉ कीजिएगा और बाद में इसे रब कर दीजिएगा, है ना। तो इन दोनों का जो <clears throat> सुपर पोजीशन होगा, जो इन दोनों का रिजल्टेंट होगा, वो मैं डार्क लाइन से बना रहा हूँ, वो इस तरीके का आएगा ये। और आपको डॉटेड लाइन से ये हेल्प मिलेगी कि आपकी लाइनें इधर उधर नहीं जाएंगी, वो आपकी एक पर्टिकुलर पैटर्न पे आती जाएंगी और आपको ग्राफ बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, इजीली आप डिफाइन कर दोगे। और ठीक ऐसे ही ग्राफ जो है आप दूसरी तरफ प्लॉट करोगे, डॉटेड लाइन की हेल्प लेते हुए आप इस पूरे ग्राफ को अच्छे से प्लॉट कर दीजिए। और उसके बाद में ये जो डॉटेड लाइन है, चाहे तो बने रहने दीजिए या फिर इन्हें रब करना चाहें तो रब भी कर सकते हैं, <clears throat> नहीं तो ऐसे बने दीजिए। तो ये क्या है, ये वाली जो लाइन है, जो डार्क लाइन जो आ रही है, है ना, ये बेसिकली क्या है, फाइनल, है ना। इसका और इसका जो सम है वो सुपरपोजिशन, इसका और इसका जो सुपरपोजिशन है वो ये, ये वाला ग्राफ है। ओके, ये फुल इंटेंसिटी है जो कि क्या थी, four A square sine square alpha over alpha square और कॉस स्क्वायर बीटा। तो ये हमारी जो है फाइनल इंटेंसिटी है जो कि डार्क लाइन से यहाँ पर रिप्रेजेंट की है। एक चीज़ इसमें और चीज़ है कि जैसे हमें पहला मिनिमा जो मिल रहा है, है ना, तो मैं इस पर बता देता हूँ आपको कि कहाँ कहाँ पे, अ, डिफ्रैक्शन में जो है मिनिमाज मिलते हैं, पाई, टू पाई, थ्री पाई, है ना, पाई, टू पाई, पाई, टू पाई, ऐसे थ्री पाई, इस तरीके से। और यहाँ पर जो मैक्सिमा हमें मिलेगा वो पाई पे मिलेगा, ये पाई बाई टू पे मिलेगा, पाई बाई टू, पाई, ये फिर से थ्री पाई। तो इस तरीके से जो है वो एग्जैक्ट स्केल पे जो रीडिंग है वो आप बुक्स में देख लीजिएगा या फिर इंट-, अ, इंटरनेट पे देख लीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग ये प्लॉट कर लीजिएगा। मैंने आपको बनाने की ट्रिक बता दी, इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो दिखा दिया। और बाकी की जो, अ, एंगल का है, है ना, एंगल जो है वो इंटरनेट से देख के कोई भी इमेज आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और उससे आप लोग प्लॉट करेंगे तो ये बहुत ही इजीली जो है आप सॉल्व आउट कर लेंगे। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो लाइक कर दें। Thank you.